हेलो फ्रेंड्स, हम बात करेंगे आज IRCTC से रिलेटेड। IRCTC की अगर मैं बात करूँ तो बहुत टाइम पहले यहाँ पर वीडियो बनाई थी, उसके बाद यहाँ पर वीडियो नहीं बनाई और आपको तब भी कहा था कि जो ये मूवमेंट है जो यहाँ पर लग रहा है कि आप यहाँ पर भागेगा, ये इस तरीके के ब्रेकआउट फेक ब्रेकआउट्स माने जाते हैं। फेक ब्रेकआउट्स कैसे पकड़ते हैं, किस तरीके से टेक्निकल देखते हैं, कब शेयर भागेगा, कब यहाँ पर चीज़ें चलेगी, उन सभी चीज़ों से रिलेटेड अगर आपको जानकारी लेनी है, ओके, तो आपको सबसे पहले तो आपको एक कोर्स है जो हम ऑफर करते हैं, technical basics to advance research and fundamental basics to advance, जहाँ पर कब शेयर को लेना है, कब बेचना है, कब नहीं लेना है, कब नहीं बेचना है, उस सब चीज़ों से रिलेटेड यहाँ पर हम बातें करते हैं, ओके, और बताते हैं कि एग्जैक्टली कब लेने पर आपको प्रॉफिट होगा, कब लेने पर आपका पैसा नुकसान होगा, या फिर सिंपल समय की बर्बादी होगी कभी भी आप यहाँ पर ऐसे लोगे तो। तो वो चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है और अगर वो चीज़ें नहीं समझोगे तो आप कभी भी किसी भी भाव पे लोगे तो कभी ऊपर अटक जाओगे, कभी यहाँ अटक जाओगे, कभी यहाँ अटक जाओगे। तो सिंपली इस चीज़ को ओवरकम पाने के लिए, करने के लिए सीखना बहुत ज़रूरी है। तो अभी होली ऑफर था तो 15 तारीख तक पंद्रह हज़ार रुपये की क्लास है, उसके बाद सत्रह हज़ार पाँच सौ हो जाएगी सोलह तारीख के बाद। तो वन टू वन क्लासेस है, पूरा कोर्स थ्री मंथ्स की hand holding as as well as strategy जो मार्केट में यूज होती है, ऑनलाइन नोट सब चीज़ दिया जाएगा, स्टेजेस समझाई जाएगी कि किस कब लेना है, कब बेचना है, कब यहाँ पर चलता है, कब नहीं चलता है शेयर, वो सब चीज़ आपको तब पता चलेगी। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, contact करके कोर्स की डिटेल्स ले लीजिए। बाकी व्हाट्सअप ग्रुप है हमारे दो, एक प्रीमियम ग्रुप है, एक ये नॉर्मल ग्रुप है, जहाँ पर हम इस तरीके के स्टॉक्स डालते रहते हैं। देखिए six percent up, six percent up, okay, यहाँ पर eight percent up and sixty percent return so far, as well as keep eye, keep your eyes on Polymed. जैसे ही बताया परसों के दिन, कल के दिन छः परसेंट ऊपर, nine percent, ten percent, ten percent, five percent, इस तरीके के यहाँ पर क्या बनते हैं, रिटर्न बनते हुए नजर आते हैं। और यहाँ पर स्टॉक्स देखिए, दोबारा स्टॉक्स दिए, ये देखिए स्टॉक्स फ्रॉम हेयर, यहाँ से देखिए टेन परसेंट देते साथ टेन टेन परसेंट भागते हुए नजर आए। तो चीजें सीखनी पड़ेगी और उसके लिए कोर्स प्लस में व्हाट्सएप ग्रुप और प्रीमियम ग्रुप चाहिए जिनका पोर्टफोलियो बड़ा है वो यहाँ पर कांटेक्ट करें, उनके लिए अलग से सर्विस है। और जिनका छोटा पोर्टफोलियो है वो यहाँ पर इस ग्रुप में ऐड होकर वेल्थ क्रिएटर यहाँ देख सकते हैं, ग्रुप का नाम है, अच्छा खासा पैसा यहाँ पर कमा सकते हैं। और one thousand rupees per month कुछ भी नहीं है, इधर उधर जाते हो तो ऐसे खर्च कर देते हो और एक हज़ार रुपये में आपको पैसा बनाने की तरकीब मिल रही है। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि चीज़ें समझ में आए। IRCTC जैसे कि यहाँ पर है IRCTC, तो यहाँ पर कैटरिंग का बिजनेस भी है, C for C means catering, T means tourism, okay, और यहाँ पर आर मीन्स रेलवे। तो यहाँ पर रेलवे की टिकट से, ओके, कैटरिंग मतलब कैटरिंग से, एज वेल एज टूर जो कराए जाते हैं उससे यहाँ पर पैसे बनाते हुए यहाँ पे ये पूरी कंपनी निकाल अच्छा पैसा बनाती है। एज वेल एज कुछ डेटा भी यहाँ पर ये सेल आउट करने की बातें हो रही हैं, तो वहाँ से भी ये पैसा कमाती हुई नजर आएगी आने वाले टाइम में। तो अच्छा खासा ओवरऑल हम बात करें, अच्छा खासा इनका बिजनेस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटरनेट टिकटिंग, रेल जो पानी का बिजनेस है वो ये करते हुए नजर आते हैं, catering services as well internet ticketing और ट्रेवल एंड इन ये IRCTC तो यहाँ पर पूरा का पूरा ये हो गया इस तरीके से। कंपनी की बात करें, बिजनेस मॉडल सबको पता है कि किस तरीके से यहाँ पर काम करते हुए नजर आता है। यहाँ पर अलग अलग तरीके के यहाँ पर ट्रेन चलती हुई नजर आती है और आने वाले टाइम में और यहाँ पर ट्रेन चलती हुई नजर आएगी। और यहाँ पर आप देखेंगे अभी भी आप जाएंगे इतनी सारी ट्रेन चलती है, सबसे बड़ा यहाँ पर नेटवर्क है रेलवे का पूरे वर्ल्ड में, बट स्टिल भरी हुई रहती है हमेशा। तो यहाँ पर देखिए मार्केट कैप अड़तालीस हजार नौ सौ छप्पन करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। ओके, मिड कैप कंपनी है। पीई की बात करें इक्यावन का है, इंडस्ट्री का पी इक्यावन का है, तो ना तो महंगा है ना सस्ता है, इस चीज को याद रखिए। छह सौ बारह रुपए का हाई, आठ सौ इकतालीस रुपए का 52 वीक हाई और ऑल टाइम हाई कितने का है? ऑल टाइम हाई है बारह सौ तिरासी रुपए। तो सही टाइम पे शेयर को पकड़ना बहुत जरूरी है, अगर नहीं पकड़ोगे तो हमेशा ऊपर के लेवल पे फंसोगे। यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए शेयर यहाँ पर देखिए गिरने की अगर हम बात करें, किसी ने यहाँ पर लिया है तो सोच रहा होगा कि मेरा पोर्टफोलियो 50% डाउन है, इक्यावन परसेंट बावन परसेंट डाउन है, बट ओवरऑल बात करें इस बावन परसेंट को कमाने के लिए 110% के रिटर्न चाहिए, इस चीज को समझना है। इसलिए पोजीशन को रिस्क मैनेजमेंट के साथ यहाँ पर हैंडल करना बहुत जरूरी है, जो हम यहाँ पर सिखाते हैं कि रिस्क को मैनेजमेंट कैसे की जाती है। यहाँ पर बात करें debt free share, R O C R O E काफी बेहतरीन, लॉन्ग टर्म के हिसाब से शेयर बढ़िया है, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। बट लॉन्ग टर्म का मतलब ये नहीं है कि पैसा कभी भी लेके कभी कहीं भी बेचो कहीं भी खरीदो और अटके रह जाओ, तो ये बिल्कुल भी नहीं करना है, इस चीज को हमेशा याद रखना है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न एकदम बेहतरीन है, यहाँ देखिए क्या बेहतरीन शेयर भागा। उसके बाद कंसोलिडेशन है वो हर एक शेयर में होता है, इस चीज को भी याद रखिएगा। और हम बात करें क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो यहाँ पर देख देखिए तो सेल्स की बात करें 918 करोड़ रुपए की हाईएस्ट एवर सेल्स क्वार्टरली बेसिस पे आ रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें दो सौ छप्पन करोड़ का नेट प्रॉफिट है, क्वार्टरली ईयरली हाईएस्ट एवर यहाँ पर आ रहा है। एज वेल एज शेयर के गिरने का पीछे का रीजन क्या है कि मार्जिन, देखिए जब तक मार्जिन नहीं आएंगे कंपनी को और तब तक यहाँ पर चीजें अच्छी नहीं दिखाई देती। तो यहाँ पर देखिए मार्जिन थर्टी, फिफ्टी टू से फोर्टी, थर्टी एट और थर्टी फाइव हुए, मार्जिन गिरते हुए नजर आए। मार्जिन एक बार दोबारा सुधरने लग जाएंगे, जो कि मुझे लगता है कब से सुधरने लग जाएंगे, अगले अभी ये जून आ रहा है, जून के क्वार्टर के रिजल्ट्स आएंगे। ओके, तो लगभग लगभग छः सात महीने आठ महीने और समझो कि कंपनी एक कंसोलिडेशन मोड पे रहेगी और उसके बाद जब चलेगा तो यहाँ शेयर भागता हुआ नजर आएगा। ईयरली बेसिस पे अच्छा परफॉर्मेंस, ईयरली बेसिस पे अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट, ओके, सब चीज बेहतरीन है, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। रिजर्व्स 2000 करोड़ के, बोरोइंग केवल एक सौ अठहत्तर करोड़ की और तीन सौ तिरासी करोड़ रुपए वर्किंग सॉरी इकतीस करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे है कंपनी ने। कैश की बात करें 1900 करोड़ का अच्छा खासा कंपनी के पास कैश भी पड़ा हुआ है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो देखिए गवर्नमेंट यहाँ पर अपने शेयर बेच रही है और इस क्वार्टर में भी यहाँ पर बेचे, यहाँ पर अगर हम बात करें यहाँ पर गवर्नमेंट ने फिर बेच दिए, तो यहाँ पर जब जब शेयर बेचते हैं तब तक यहाँ पर गिरावट होती है, इस चीज को हमें याद रखना है। एफ I की होल्डिंग की बात करें, एफ I पहले अच्छे खासे थे, उन्होंने यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करी और दोबारा लेना शुरू कर दिया। यहाँ एफ I ने हिस्सेदारी बढ़ाई। डी I I देखिए दोबारा यहाँ पर हिस्सेदारी पहले अच्छी खासी थी ग्यारह बारह परसेंट की, कम हुई धीरे धीरे, अब दोबारा यहाँ पर खरीदना शुरू कर दिया। यहाँ देखिए जो गवर्नमेंट ने बेचा वो यहाँ पर एफ I और डी I Is ने ले लिया, तो ये पॉजिटिव सिग्नल है कि यहाँ से शेयर भागता हुआ नजर आता है। और यहाँ पर देखिए एलआईसी ने ही ज़्यादा यहाँ पर शेयर लेते हुए नजर आया। पब्लिक की बात करें बाईस परसेंट के शेयर है। ओके, और जैसे ही जब यहाँ पर शेयर होल्डिंग पे नजर रखिएगा, जब ये अभी ये शेयर होल्डिंग कम होगी तब तक शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आएगा। यहाँ देखिए शेयर होल्डिंग ज्यादा होने लग गई थी, हो जैसे जैसे ही ज्यादा हुई और उसके बाद कम होती हुई नजर आई। ओके, जैसे ही कम होती हुई नजर आई शेयर भागते हुए ज्यादा हुई तो शेयर भागे, और जैसे ही कम हुई इसका मतलब शेयर गिरने लग गया। तो इस चीज को यहाँ पर याद ध्यान रखिए, इस तरीके से यहाँ पर चीजें चलती हुई दिखाई देती है। पब्लिक के पास ज्यादा शेयर का होना ठीक नहीं माना जाता, मतलब है कि यहाँ पर शेयर प्राइस या तो कंसोलिडेट करेगा, गिरेगा, और जैसे जैसे पब्लिक बेचने लग जाती है अब क्या होगा वो मैं चार्ट में समझाऊंगा, आपको बताऊंगा कि किस तरीके से यहाँ पर चीजें काम करती है और किस तरीके से ट्रैप किए जाते हैं। ओके, वो सब चीज मैं आपको इसके चार्ट पे बताऊंगा। और चैनल को सब्सक्राइब, इन नंबरों को नोट नोट करके WhatsApp group as well as यहाँ पर कोर्स में ज्वाइन हो जाइए, आपके फायदे की ही बात है। ओके, मेरा तो फायदा थोड़ा बहुत होगा बट आपका लाइफ टाइम फायदा होता हुआ नजर आएगा। देखिए IRCTC की बात करूं तो IRCTC हमने भी बताया था, और IRCTC जब मैंने बताया था तो एकदम एग्जैक्ट लेवल पे लिया था। यहाँ पर शेयर हमने ले लिया था जब ये शेयर चौदह सौ चौबीस रुपए का भाव था। मुझे आज भी पता है कि मैंने चौदह सौ चौबीस रुपए में अच्छी खासी क्वांटिटी उठाई थी। ओके, और उसके बाद रिजल्ट आप देख सकते हो। ओके, और IRCTC की बात करें, एक साल से कोई वीडियो नहीं बनाई है और एक साल पहले यहाँ पर हम देखें तो देखिए यहाँ पर टारगेट जैसे जैसे दिए थे वो टारगेट धीरे धीरे अचीव होते हुए नजर आए और अच्छे खासे पैसे यहाँ पर बनते हुए नजर आए हैं। ये इस चीज को भी याद रखिए। IRCTC जब जब बताया OFS आया है, OFS के बाद शेयर भागेगा, OFS के बाद शेयर भागा। तो चीजों को सीखना बहुत जरूरी है, जब तक नहीं सीखोगे तब तक इसी तरीके से आपका फिर काम चलता रहेगा। चार्ट की बात करें, शेयर भागा, ओके, स्टेज वन थी, स्टेज टू शुरू हुई, स्टेज थ्री और स्टेज फोर यहाँ पर हुई। अब चीजें गिर गई है और ये स्टेज वन चालू है। ओके, स्टेज वन की बात करें तो ये कंसोलिडेशन पीरियड है पूरा का पूरा, नीचे पाँच सौ इकसठ, ऊपर बात करें सात सौ चौसठ, इस रेंज में चीजें घूम रही है। सबसे अच्छी तेजी कब होगी और कब हम यहाँ पर खरीदेंगे? अच्छी खरीदारी यहाँ पर होगी जब सात सौ बावन या फिर बात करूँ आठ सौ, ये आठ सौ रुपए के ऊपर निकलेगा तब अच्छी तेजी होगी और उस टाइम आपको रिटर्न बनेंगे और वो भी क्विक रिटर्न बनेंगे। मैं ऐसी बात नहीं कर रहा हूँ कि लिया दो साल वेट किया फिर एक सौ परसेंट के रिटर्न बने, पाँच साल वेट किया तब सौ परसेंट के। मैं बात कर रहा हूँ कि लिया और लेते साथ भागा, जैसे यहाँ पर लिया लेते साथ भागा, उस चीज की बात कर रहा हूँ। और वो तेजी आएगी यहाँ से जब यहाँ पर आठ सौ रुपये का भाव निकलेगा तब यहाँ पर चीजें यहाँ पर आपको ये टारगेट अपने अचीव होंगे। तो पहला ये <clears throat> स्टेज वन है, इसे चलने दीजिए। शॉर्ट टर्म की बात करूं, यहाँ एक पॉजिटिव कैंडल बन रही है, यहाँ पर आप खरीद सकते हैं विद स्टॉप लॉस ऑफ, अगर मैं बात करूं लगभग बीस रुपए का तीस रुपए का स्टॉप लॉस लगाइएगा। ओके, और यहाँ पर चीजों को आप लॉन्ग कर सकते हो। यहाँ पर सबसे पहले टारगेट सात सौ पचहत्तर के, दूसरे टारगेट यहाँ भी अचीव हो सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छे खासे टारगेट निकल के आ रहे हैं, नो डाउट को भी बीस पच्चीस परसेंट के, बट बीस पच्चीस परसेंट के रिटर्न के लिए नहीं, लंबे रिटर्न के लिए खेलो और वो यहाँ पर जब चीजें निकलेगी तब। तो यहाँ पर देखिए क्या होता है, चीजें नीचे गिरती है, फंसते हैं। तो यहाँ पर देखिए काफी लोग फंसे हुए थे, बार बार फंसे और जब जब यहाँ पर रेजिस्टेंस पे आती है ना, चीजें बिकती हुई नजर आती है। क्यों नजर आती है? क्योंकि यहाँ पर काफी लोग जो अटके होते हैं वो निकलने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं ट्रैप है, बट उसके बाद चीजें नीचे आती है और जब यहाँ से निकलेगा शायद एक आध दो बार और टकराएगा। और जैसे कि मैंने बात करी है सात आठ महीने और सही, सात आठ महीने बाद जब ये शेयर भागेगा, ओके, एक आध बार यहाँ पर कंसोलिडेट करके निकलेगा, तब देखिएगा इस शेयर में इतनी तेजी होगी कि यहाँ पर सत्तर परसेंट तो मैं मिनिमम टारगेट बता रहा हूँ, मैक्सिमम टारगेट दोबारा ये अचीव होता हुआ नजर आएगा ऊपर के लेवल पे। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिए। स्टेज फोर यहाँ चालू थी, यहाँ पर स्टेज फोर के बाद यहाँ स्टेज टू चालू है। नंबर अच्छे खासे आ रहे हैं, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है, बट मार्जिनली बेसिस पे यहाँ पर अच्छे परफॉर्मेंस नहीं आ रही है। तो दो तीन क्वार्टर थोड़ा सा होल्ड करना पड़ेगा, थोड़ा तसल्ली रखनी पड़ेगी। उसके बाद जब दोबारा यहाँ पर चीज़ें चेंज होगी तो शेयर दोबारा भागेगा। डेट फ्री शेयर है, लॉन्ग टर्म के पर्पज से यहाँ पर काफ़ी बेहतरीन है, बट जिनका मकसद है कि कम टाइम में पैसा बनाना, तो उसके लिए उन्हें यहाँ पर एटलीस्ट वेट करना पड़ेगा। यही अच्छे ट्रेडर की, यही अच्छे इन्वेस्टर की यहाँ पर पहचान होती है, इस चीज़ को याद रखिए। और उस चीज़ को हम यहाँ पर सिखाते हैं, बार बार कह रहा हूँ, इस कोर्स को कर लीजिए, उसके बाद आपको देखने का नजरिया, स्टॉक मार्केट को देखने का नजरिया पूरा चेंज हो जाएगा। So thank you so much, God bless.